नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल के ऊपर। देखिए दोस्तों, अपन ने 2000 क्वेश्चन आंसर की जो सीरीज स्टार्ट कर रखी है उसको कंटिन्यू करते हैं। देखिए 2000 क्वेश्चन आंसर की जो अपन ने वन लाइनर्स क्वेश्चन आंसर की सीरीज स्टार्ट कर रखी है, जिसके 4 से 5 पार्ट हैं वो ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। आप हमारी प्ले लिस्ट में जाएंगे तो स्टैटिक जीके के 2000 क्वेश्चन आंसर की जो सीरीज़ है उसका आपको फोल्डर है वो अलग से मिल जाएगा। उसमें उस वीडियो को अपन कंटिन्यू करते हैं और कुछ स्टैटिक जीके से क्वेश्चन और बनते हैं जो उसके बारे में अपन इस वीडियो में बात करेंगे। देखिए आपके लगभग सभी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं, सभी में कई तथ्य आधारित है प्रश्न है वो पूछे जाते हैं। देखिए हमने जो हमारे प्रतिस्पर्धी परीक्षाएं होती हैं उसमें तैयारियों को लिए सहायता प्रदान करने हेतु हमने जीके के ऊपर आधारित एक श्रृंखला आरंभ की है जो कि 2000 स्टैटिक जीके से रिलेटेड है। उसका नाम, श्रृंखला का नाम है स्थायी जीके की। इस श्रृंखला में हम नदियों के तट पर जो महत्वपूर्ण शहर स्थित हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। यानी भारत की जो भी प्रमुख नदियां हैं उसके नदियों के तट पर जो महत्वपूर्ण शहर हैं जिसके बारे में अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है उसके बारे में देखिए बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं उत्तर प्रदेश राज्य के बारे में। उत्तर प्रदेश राज्य में जो भी प्रमुख जगह है उसमें कौन कौन सी नदियों के किनारे वो बसे हुए हैं उसकी बात करते हैं। देखिए इस ये एक ऐसा टॉपिक है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन है वो आपको हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है। एक ना एक क्वेश्चन आपको यहाँ से जरूर पूछा जाता है, इसलिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिए, इसे एंड तक देखना। देखिए आगरा और उत्तर प्रदेश, आगरा और उत्तर प्रदेश जो खुद है वो कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? यमुना नदी के किनारे आगरा है वो बसा हुआ है। बात करते हैं इलाहाबाद की, तो देखिए इलाहाबाद और जो उत्तर प्रदेश शहर है वो कौन सी नदियों के किनारे बसा हुआ है? गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है, यमुना नदी के और सरस्वती नदियों के संगम के ऊपर इलाहाबाद शहर है वो पूछा जाता है, कई बार एग्जाम में आता है, इलाहाबाद शहर है वो बसा हुआ है। देखिए बात करते हैं मथुरा और उत्तर प्रदेश। देखिए उत्तर प्रदेश तो इनमें कॉमन आता है, उत्तर प्रदेश कॉमन इसलिए है क्योंकि मथुरा आपका कहाँ पर है? मथुरा उत्तर प्रदेश में है, कानपुर कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है, वाराणसी कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में है। इसलिए ये जो भी मतलब शहरों की अपन बात कर रहे हैं ये सारे कहाँ आपके कहाँ पर स्थित हैं? उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित हैं। तो मथुरा कौन सी नदी के किनारे स्थित है? यमुना नदी के किनारे स्थित है। उसी तरीके से देखिए कानपुर जो शहर है वो भी कहाँ पर है? गंगा नदी के किनारे स्थित है। वाराणसी जो शहर है वो भी कहाँ पर है? गंगा नदी के किनारे स्थित है। तो आगरा और जो मथुरा शहर है उसमें सिमिलरिटी क्या है? दोनों ही आपके कौन सी नदी के किनारे स्थित हैं? यमुना नदी के किनारे स्थित हैं। बात करें अयोध्या की, तो देखिए अभी ये चर्चा का विषय रह रहा है, राम मंदिर बनने के विवाद को लेकर अयोध्या है वो काफ़ी चर्चा का विषय है। फैजाबाद जिले का नाम है वो, जो उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, उन्होंने जो फैजाबाद जिला है उसका नाम बदलकर क्या कर दिया है? अयोध्या कर दिया है। इसलिए अयोध्या है वो पूछा जा सकता है कौन सी नदी के किनारे है वो बसा हुआ है। तो अयोध्या कौन सी नदी के किनारे है? सरयू नदी के किनारे है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बात करें लखनऊ की, तो लखनऊ जो है वो कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। इंपॉर्टेंट है, लखनऊ के बारे में कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए बात करते हैं गुजरात की, तो गुजरात का जो अहमदाबाद शहर है वो कौन सी नदी के किनारे है? साबरमती नदी के किनारे है। देखिए ये आपको कंफ्यूज नहीं होना है, गुजर ये जो गुजरात का जो अहमदाबाद है वो साबरमती के किनारे है और लखनऊ है वो गोमती नदी के किनारे है। कई बार अपन पढ़ तो लेते हैं लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन आता है वो जैसे लखनऊ का पूछा होता है तो ये दोनों ऑप्शन में दिया होता है, तो गोमती होता है या साबरमती, वहाँ पर अपन भूल जाते हैं।
इसलिए आपको इस तरीके से याद रखना है कि लखनऊ में चार अक्षर हैं और अहमदाबाद में कितना अक्षर हैं, छः अक्षर हैं। तो कम वाले के साथ में कम वाला मैच करना है और ज़्यादा वाले के साथ में ज़्यादा वाला अक्षरों का जो नाम है वो मैच करना है। इस तरीके से आप इसको कनेक्ट, आपको जैसे भी सुटेबल होता है बस याद होना चाहिए आपको, तो आप इस तरीके से भी आप इसको याद रख सकते हो। फिर बात करें सूरत की, तो सूरत है वो भी गुजरात में है और सूरत कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? ताप्ती नदी। देखिए ताप्ती लिखा हुआ है, तापी नहीं, लिखने में थोड़ा सा मिस्टेक हो गई है, सुधार कर लेना आप इसको। सूरत है वो कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? ताप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है। बड़ोदरा जो शहर है वो कौन सी नदी के किनारे है? विश्वामित्री, माही और जो नर्मदा नदी है उसके किनारे आपका वडोदरा जो शहर है वो बसा हुआ है। बात करें बिहार राज्य की, तो बिहार का जो भागलपुर है, पटना है, वो कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? गंगा नदी के किनारे स्थित है। इसके अलावा बिहार का जो Gaya, very very important famous जगह है बिहार की, कौन सी नदी के किनारे है? फाल्गु नदी के किनारे बसा हुआ है और फाल्गु इसको निरंजन के नाम से भी जाना जाता है। बात करें असम राज्य की, तो असम का जो डिब्रूगढ़ है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, डिब्रूगढ़ कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसा हुआ है। वही बात करें गुवाहाटी की, तो गुवाहाटी कौन सी नदी के किनारे है? वह भी ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसा हुआ है। यानी डिब्रूगढ़ और गुवाहाटी दोनों ही असम के जो प्रमुख शहर हैं वो ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसे हुए हैं। बात करें पश्चिम बंगाल, तो उसकी राजधानी क्या है? कोलकाता है। तो कोलकाता कौन सी? हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है। यह हुगली है आपका, देख लेना किस तरीके से लिखा गया है। हुगली नदी के किनारे कौन सा शहर बसा गया है? कोलकाता शहर बसा हुआ है। बात करें महाराष्ट्र शहर की, तो महाराष्ट्र का जो पुणे शहर है, महाराष्ट्र का जो पुणे है वह तो मूल और मुथा नदियों के किनारे बसा हुआ है, जबकि महाराष्ट्र का जो नासिक शहर है वह गोदावरी नदी के किनारे बसा हुआ है। देखिए ये इंपॉर्टेंट है और क्या है, स्टेटिक है, यानी स्थायी जीके हैं, इनमें कोई कोई चेंज होने वाला नहीं है। ये आपको मतलब याद रखने ही पड़ेंगे। आप वीडियो को दो से तीन बार देख लेना, ये आपको सारे जो प्रमुख शहर हैं कौन कौन सी नदियों के किनारे बसे हुए हैं वो आपको सारे याद हो जाएंगे। देखिए उड़ीसा का एक इंपॉर्टेंट शहर है कटक, जो उड़ीसा का है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। कटक है वो कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? महानदी के किनारे बसा हुआ है। वहीं बात करें राउरकेला की, देखिए ये राउरकेला है, इसको रोरकेला के नाम से जाना जाता है। ये ब्राह्मणी नदी के किनारे बसा हुआ है, जो कि आपका कहाँ पर है? उड़ीसा राज्य में स्थित है। वहीं बात करें कर्नाटक की, तो इसकी राजधानी है वो बेंगलुरु है। तो बेंगलुरु है वो आपके कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? वर्षावती नदी के किनारे बसा हुआ है। बात करें मध्य प्रदेश की, तो देखिए मध्य प्रदेश का जो ग्वालियर शहर है इंपॉर्टेंट है। ग्वालियर कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है। वहीं बात करें जबलपुर की, तो जबलपुर है वो भी मध्य प्रदेश में है और कौन सी नदी के किनारे है? नर्मदा नदी के किनारे जबलपुर शहर है वो बसा हुआ है। फिर देखिए बात करते हैं उज्जैन की, तो उज्जैन जो शहर है मध्य प्रदेश का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट शहर है। उज्जैन कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। देखिए क्षिप्रा है वो इस तरीके से लिखा जाता है। उज्जैन है वो कौन सी नदी के किना-, किनारे बसा हुआ है? क्षिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। अब देखिए बात करते हैं तमिलनाडु राज्य की, तो तमिलनाडु राज्य का एक फेमस शहर है मदुरई शहर। मदुरई जो शहर है वह कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? वेगई नदी के किनारे बसा हुआ है। वहीं तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई की बात करें तो चेन्नई कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? कोम और अद्यार नदियों के किनारे बसा हुआ है।
वहीं बात करें कोयम्बटूर शहर की, तो कोयम्बटूर शहर है उसके बारे में एग्जाम में कई बार क्वेश्चन सीधा सीधा पूछा जाता है कि जो तमिलनाडु का कोयम्बटूर शहर है वो निम्न में से कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? तो नोयल नदी के किनारे कोयम्बटूर शहर है तमिलनाडु का, वो बसा हुआ है। इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में ये पूछा जाता है। नेक्स्ट देखिए आंध्र प्रदेश शहर की बात करें तो आंध्र प्रदेश शहर का कुर्नूल नाम का जो शहर है वो कौन सी नदी के किनारे है? ये तुंगभद्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। कुर्नूल नाम का जो शहर आंध्र प्रदेश का वो तुंगभद्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। वहीं बात करें आंध्र प्रदेश का Vijayawada, very very important, Vijayawada से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। विजयवाड़ा शहर है वो कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? कृष्णा नदी के किनारे बसा हुआ है। विजयवाड़ा शहर है वो कौन सी नदी के किनारे है? कृष्णा नदी के किनारे बसा हुआ है, जो कि कहाँ पर आपका आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। वहीं बात करें नई दिल्ली की, तो नई दिल्ली जो शहर है वो कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? यमुना नदी के किनारे नई दिल्ली बसा हुआ है। देखिए यमुना नदी के बारे में पहले भी अपन ने बात की थी, यमुना नदी के किनारे कौन सा बसा हुआ है? आगरा है, वो भी आपका यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। इसके अलावा मथुरा है, वो भी आपका कहाँ पर बसा हुआ है? ये नई ये यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। और जो नई दिल्ली है वो भी आपका कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। वहीं बात करें उत्तराखंड की, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हरिद्वार जो जगह है उत्तराखंड राज्य में स्थित है और कौन सी नदी के किनारे है? ये गंगा नदी के किनारे स्थित है। ये शायद आप सभी को पता भी होगा कि जो अस्थि विसर्जन अपन करके आते हैं कहाँ पर? गंगा नदी में करके आते हैं और हरिद्वार जाकर ही करके आते हैं। इसलिए ओबियस बात है कि हरिद्वार है वो कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। वहीं बात करें तेलंगाना शहर की, तो देखिए तेलंगाना जो शहर है उसका एक प्रमुख जगह है हैदराबाद। हैदराबाद जो शहर है तेलंगाना का वो कहाँ पर बसा हुआ है? मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है। इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में ये पूछा जाता है कि हैदराबाद शहर है वो निम्न में से कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है। फिर देखिए बात करते हैं राजस्थान की, का राज्य है उसका जो कोटा शहर है, कोटा कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है। कोटा जो शहर है वो चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है। मध्य प्रदेश से ऐसे निकलती है और राजस्थान से अंदर प्रवेश करती है और राजस्थान और मध्य प्रदेश की जो सीमा है उसका निर्धारण करती है चंबल नदी, और बाद में ये यूपी में उत्तर प्रदेश में जाकर ये यमुना नदी में मिल जाती है। तो इस तरीके से अगर बहाव की दृष्टि से देखा जाए तो चंबल नदी है वो मध्य प्रदेश में भी बहती है, फिर राजस्थान और मध्य प्रदेश की सीमा निर्धारित करती है। इसका मतलब राजस्थान में भी जो चंबल नदी है वो बहती है और उसके बाद में मध्य जो उत्तर प्रदेश में जाकर यमुना नदी में इस तरीके से मिल जाती है। तो इस तरीके से चंबल नदी के बहाव क्षेत्र के बारे में भी कई एग्जाम बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि चंबल नदी निम्न में से कौन से राज्य में नहीं बहती है, या चंबल नदी का बहाव क्षेत्र है वो निम्न में से कौन कौन सा राज्य है। इस तरीके से क्वेश्चन है वो एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। तो देखिए राजस्थान में है और राजस्थान के अलावा मध्य प्रदेश में है और ये गंगा नदी यमुना नदी में मिल जाती है, इसलिए उत्तर प्रदेश राज्य में भी इसका बहाव क्षेत्र है। उसके बाद में बात करें देखिए श्रीनगर क्षेत्र की, तो जम्मू कश्मीर का जो श्रीनगर जगह है वो आपकी कौन सी नदी के किनारे बसी हुई है? झेलम नदी के किनारे बसा हुआ है।
फेमस जगह है वो कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है? झेलम नदी के किनारे जो श्रीनगर शहर है वो बसा हुआ है। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से अपने कंप्लीट बात की है भारत के जितने भी राज्य हैं और उसके प्रमुख जो शहर हैं उसके बारे में कंप्लीट अपने बात की है, कौन कौन सा प्रमुख शहर है, कौन कौन से राज्य का वो कौन कौन सी नदियों के किनारे बसा हुआ है। तो ये मैंने बड़ी मुश्किल से ये लिस्ट है वो तैयार की है, आपके लिए लेकर आया था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ में भी इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनको भी पता चल सके और ये कंप्लीट सूची है उन सभी को एक ही जगह ये लिस्ट है वो प्रोवाइड करवाई जा सके। देखिए ये जो 2000 क्वेश्चन आंसर की जो अपन ने सीरीज स्टार्ट कर रखी है, ये सीरीज आगे भी इसी तरीके से जारी रहेगी और रेगुलर वीडियो है वो आपको इसमें यहाँ पर प्रोवाइड करवाए जाएंगे। और इसी तरीके से एजुकेशन से रिलेटेड, टेक्नोलॉजी से जुड़े वीडियो पाने के लिए, मोटिवेशन से जुड़े हुए वीडियो पाने के लिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके घंटी के आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिसको यूट्यूब की भाषा में बेल आइकन बोला जाता है, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन है वो आपको समय के ऊपर प्राप्त हो सके।